आज मैं बनाने जा रही हूँ एक ऐसी सब्ज़ी जिसको कि देखते ही ज़्यादातर बच्चों का, कई बड़ों का भी नाक मुँह बन जाता है। तो मैं तो नाम अभी नहीं बताऊँगी, आप सब्ज़ी देखिए कितनी मज़ेदार बनी हुई है, सूखी सब्ज़ी बनाएँगे, आगे चल के पता ही चल जाएगा कि मैं क्या बनाने वाली हूँ। तो देखते हैं रेसिपी को। तो लीजिए आ गया आपके सामने, यह है काली तोरी। काली तोरी है, इसको मैं छील लूँगी और बारीक बारीक काट लूँगी। जो लोग घर में काली तोरी वगैरह नहीं खाते आपके घर में, तो आप उनको इस तरह से बनाकर खिलाकर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही यमी बनती है। रसा वाली नहीं बनाती मैं मैं इस तरह से सूखी बनाती हूँ और बहुत ही यमी होती है। इसको आप दाल के साथ, चावल के साथ कैसे भी आप खाइए, फुल्का लेकर बहुत अच्छी लगती है। तो इस तरीके से पहले आप इसका छिलका उतार लीजिए सारी तोरी का, और फिर हम इसको बारीक बारीक काट लेंगे। मेरे चैनल को अगर जिस जिन्होंने अभी सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ कर लें, बिल्कुल फ्री है सब्सक्राइब करना, कोई पैसा नहीं लगता। शेयर करा करिए वीडियो को और कमेंट में बताया करिए आप लोगों को वीडियो कैसी लगती है। तो इस तरीके से ये देखिए, जैसे हम बिल्कुल बारीक बारीक काटेंगे, इसके मोटे मोटे टुकड़े नहीं काटेंगे। और तोरी एक ऐसी सब्जी है जो झट से बन जाती है, जल्दी से गल भी जाती है। इसको मैं कभी कुकर में भी नहीं बनाती, खुले में बनाती हूँ और बहुत यमी बनती है। ये कर लिया, इसको मैं धो लूँगी अच्छी तरीके से। तो अभी मैंने क्या किया है, एक कढ़ाई ली है और ये लिया मैंने उड़द दाल की बड़ी, जो कि बहुत ही अच्छी होती है, खाने में बहुत टेस्टी लगती है, थोड़ी स्पाइसी भी होती है, इसमें खड़े मसाले भी डले होते हैं। तो इसको हल्का सा गोल्डन ब्राउन करेंगे, ज़्यादा हमने ब्राउन नहीं करना, ना इसको डार्क बहुत ज़्यादा वो करना है, बस हल्का सा इसको सौटे करना है। ये देखिए हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया। अब इसको निकाल लेते हैं और निकालने के बाद इसमें डाला है जीरा आधा चम्मच और साथ में ही डालूंगी थोड़ी सी हींग। हींग के साथ बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये हम बिल्कुल सूखी बनाएंगे। और ये मैंने दो प्याज छोटे थे तो दो लिए, बड़ा हो तो एक ले लीजिए बेशक, चाहे ज़्यादा भी ले लीजिए तो भी अच्छा लगता है। इसमें मैंने प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची सभी चीज़ डाली है बारीक बारीक काट कर। और अब मैं इसको हल्का सा ब्राउन कर लूँगी। बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना, हल्का ब्राउन करूँगी। जब पिंकी स्टोन आने लग जाएगी तो हम इसको मसाले डालेंगे। तो अभी थोड़ा सा और भून लेती हूँ इसको। तो अब ये देखिए मसा जो ये प्याज वगैरह है, इसका कलर आपको थोड़ा चेंज लग रहा है। तो अब इस समय में मैंने इसमें डाला है नमक स्वाद के अनुसार, सूखा पीसा धनिया एक चम्मच भरकर, टीस्पून है ये, और हाफ टी स्पून मैंने डाला है इसमें लाल मिर्ची पाउडर।
और हल्दी डाली है आधा चम्मच और इसको मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लिए एक से दो सेकंड के लिए। ज़्यादा देर नहीं भूनेंगे, नहीं तो मसाले ओवर कुक हो जाएँगे। अब मैंने इसमें बारीक कटे हुए तीन टमाटर डाले हैं छोटे। बड़े हों तो आप दो डाल लीजिए, पर दो ज़रूर डालिएगा और इसको अच्छी तरीके से भून लीजिए जब तक टमाटर अच्छी तरीके से मिक्स ना हो जाए, मैश मैश ना हो जाए। ये मैंने इसमें सूखा बारीक जो पिसा हुआ जीरा पाउडर डाला है, भुना हुआ, वो भी मैंने वन जो टीस्पून होता है, वन फोर्थ डाला है। और ये इसमें मैंने बड़ी साथ में अब डाल दी है जो हमने फ्राई करी थी हल्की सी, साथ में ही भुन जाएगी। ये मैंने तोरी को अच्छी तरीके से धो लिया था दो बार और अब मैं सारी तोरी इसमें डाल दूँगी। अच्छी तरीके से जब हम सारी तोरी इसमें डाल देंगे और इसको कम से कम दो से तीन मिनट के लिए खुले में हम इसको भून लेंगे ताकि सारे मसाले अच्छी तरीके से इसमें मिक्स हो जाए। वो तो मिक्स हो भी जाएँगे क्योंकि जब इसको हम लोग पकाएँगे, पर थोड़ा सा इसको अच्छी तरीके से भून लीजिए। अब हमने इसको अच्छी तरीके से भूना है तो अब हम इसको ढक देंगे। आपने देखा मैंने इसमें बिल्कुल भी एक बूंद भी पानी नहीं डाला। जो तोरी होती है उसमें भी पानी होता है, टमाटर में भी थोड़ा पानी होता है, तो सब चीज़ें मिक्स होकर ये देखिए कितना पानी हो गया है। अगर हम पानी डाल देंगे तो सब्जी भी, सब्जी का जो हमें स्वाद चाहिए ना वो भी नहीं आएगा। तो भूनने के बाद इसको हिलाने के बाद मैंने फिर ढक दिया था और फिर से हम खोल कर एक बार चेक कर लेते हैं। तो अब हमारी जो सब्ज़ी है अच्छी तरीके से पक गई है। टोटल मिला के पकाने में दस मिनट लगे हैं, हमें इससे ज़्यादा नहीं लगा। अब हम इसको खुले में ही थोड़ी देर पकाएंगे। अब हम इसको ढकेंगे नहीं। तो अच्छी तरीके से इसको हम हिलाते हुए ताकि साथ ना लग जाए सब्ज़ी, लगेगी भी नहीं। ये देखिए बड़ी देखिए कितनी अच्छी है। आप चाहें तो इसको तोड़ भी सकते हैं, अभी बिल्कुल नरम है, और चाहे तो ऐसे भी रख सकते हैं। मैं तो ऐसे ही रखती हूँ। ये देखिए इतना हमने पाँच मिनट और खुले में भूना तो देखो सब्जी का रंग रूप देखो कितना बढ़िया आ गया। और इस तरीके से सूखी सब्जी तैयार हो गई हमारी तोरी की। अब डाल देंगे कटा हुआ धनिया। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, ज़रूर बताया करिए मेरे को आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती है। मैं रोज़ पूछती हूँ, पर आप लोग प्लीज़ बताया करिए और शेयर भी कर दिया करिए। तो ये देखिए सब्जी कितनी बढ़िया बनी है। चाहे तो आप बड़ी को तोड़ भी सकते हैं और चाहे तो जब जिसने लेनी हो इसमें से कट कर कर ले भी सकते हैं। Thank you so much.